हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो ये है शाम के टाइम का वीडियो और कल लड्डू का स्कूल शुरू हो गया है। एक महीने से सेंट थॉमस का छुट्टी चल रहा था क्योंकि एडमिशन शुरू हो गया है एक महीने से ही। और कल से लड्डू का जो है एलकेजी से UKG में एडमिशन हो चुका है। तो कल से इनका first day class रहेगा UKG न्यू क्लास में। तो शाम के टाइम इनका सारा ड्रेस जो था धुल के ड्रायर करके पंखे के नीचे ही सूखने के लिए डाल दिया था, क्योंकि बहुत ही तेज़ हवाएँ आजकल चलती हैं और धूल मिट्टी उड़ता है तो ड्रेस जो है गंदा हो जाता है, इसलिए ड्रायर करके नीचे ही डाल दिया था। फिर शाम के टाइम मटर भी छिल के रख दे रही हूँ फ्रीज़ में, जिससे सुबह लड्डू का जो भी टिफ़िन में बनाना हो और मटर वाला रेसिपी ज़्यादा उनको पसंद है, इसलिए अब जब तक लड्डू का स्कूल रहेगा मटर ज़रूर हमारे घर आता रहेगा, चाहे महंगा हो या सस्ता हो। फिर मटर छिलने के बाद मैं यहाँ पे शाम के खाने की भी तैयारी कर रही हूँ और मटर जो है स्टोर कर दे रही हूँ। अभी दो तीन दिन उनके लंच बॉक्स में जो भी रेसिपी बनाऊँगी उसमें यूज़ करने के लिए डब्बे में छिल के स्टोर कर दूँगी तो चलेगा। फिर शाम का टाइम खाना बनाने की तैयारी करते करते साढ़े नौ बज गया और हस्बैंड भी आ गए और लड्डू का कल first day school है तो कुछ नई चीज़ें लाए थे। वैसे तो उनका बैग भी लाना था पर बैग मैंने ऑनलाइन बुक किया था, इसलिए बैग तो अभी नहीं आ पाया था। बाकी का जो भी सामान था इनका वो ले आए हैं, लंच बॉक्स, टिफ़िन और फिर से नया बॉक्स आ गया है। बाकी के किताबें वगैरह जो है स्कूल से ही एडमिशन के टाइम मिला है। सेंट थॉमस में एडमिशन एक महीने से शुरू हो गया है, वहाँ पे एडमिशन होगा, आपको वहाँ कॉपी किताब मिलेगा और ड्रेस आपको बाहर से लेना पड़ेगा। दुकानें हैं सेंट थॉमस के ड्रेस जो मतलब बेचते हैं, तो स्कूल की तरफ से पता लग जाता है किसी दुकान पे है। तो बहुत ही ईजी तरीके से आप सेंट थॉमस में बच्चे का जो है एडमिशन करवा सकते हैं आप। तो यहाँ पे हस्बैंड ने रात के देख सकते हैं आपको बारह बज गया है और लड्डू का जितना भी नया कॉपी किताब था सब पे कवर चढ़ा के इनका नाम लिख के और ड्रेस भी इनका प्रेस करके ऐसे बिस्तर पे छोड़ दे रहे हैं सब कुछ। अब सुबह उठेंगे तो इनको रेडी कराना रहेगा। और रात के बहुत ज़्यादा टाइम हो गया क्योंकि लड्डू की न्यू कॉपी किताब पे सब पे कवर वगैरह चढ़ाना था, नाम लिखना था, बहुत सारी तैयारी रहती है जब इनका स्कूल रहता है। तो दोनों लोग जुटे हुए थे। मैं खाना में फंसी हुई थी, खाना बना रही थी जब तक, तब तक उन्होंने सारी तैयारियाँ लड्डू का कर दिया। और रात के भी साढ़े बारह बज चुके हैं तो हम लोग अभी छत पे जा रहे थे टहलने के लिए। फिर छत से टहल के आए, सो गए थे। और ये है मॉर्निंग का टाइम और आज लड्डू का है first day school. इतने दिनों के बाद स्कूल खुलने की वजह से थोड़ा सा ये सैड लग रहे थे। तो मेरे हस्बैंड भी मेरे साथ में उठ गए थे साढ़े छः बजे। तो मैं इधर इनका लंच बॉक्स पैक कर रही थी और इनके लिए चाय और मॉर्निंग ड्रिंक बना रही थी। तो तब तक ये ड्रेस इनको पहना रहे थे क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है ये बोलते हैं मम्मा के हाथ से नहीं पहनना है, पापा के हाथ से पहनना है। तो ये पापा इनके इनको तैयार कर दिए थे और बोले कि तुम भी चलो, फर्स्ट डे है। तो मैं भी इनको स्कूल छोड़ने के लिए रेडी हो गई।
और लड्डू को इनके साथ छोड़ने चली गई। काम तो बहुत सारे सुबह के टाइम रहते हैं और भी मैंने नहाया नहीं भी नहीं है क्योंकि सुबह के सात बज रहे हैं, जब से उठी हूँ छः बजे से ही, तब से इन्हीं का लंच बॉक्स, इन्हीं का तैयारी सब कुछ लगा हुआ था। अपने डॉगी को ऊपर बालकनी में मैंने बंद किया, वहीं से ही सड़क की तरफ़ देखती रहेगी और हम लोग आ जाएँगे दस से पंद्रह मिनट में। फिर हम लोग पहुँच गए St Thomas school khalilabad. आप सब देख सकते हैं St Thomas school यही है। बहुत सारे लोग का क्वेश्चन रहता है कि St Thomas school में एल के जी बच्चों का फ़ीस क्या रहता है, तो फ़ीस तीन हज़ार के अंदर ही है एल के जी के बच्चों का। तो अगर आप लोग को एडमिशन कराना है तो एडमिशन तो वैसे एक मंथ से हो रहा है, तो शायद अब कुछ ही सीट बची हों, हाँ, क्योंकि बहुत ही जल्दी सेंट थॉमस का जो सीट है सारा बुक हो जाता है। बहुत ही फेमस स्कूल की वजह से बहुत ही जल्दी यहाँ की जो सीटें हैं बुक हो जाती है। फिर first day school की वजह से बच्चों के लिए welcome के लिए बहुत ही अच्छे से यहाँ पे आप सब देख सकते हैं सजाया हुआ था, जिससे छोटे-छोटे बच्चे आते हैं तो फर्स्ट दिन बच्चे बहुत रोते हैं, बहुत शोर करते हैं, बहुत परेशान करते हैं। तो उन लोग के लिए हर एक कमरे में बहुत बड़ी-बड़ी एल ई डी टी वी लगी हुई है। बच्चों को चॉकलेट दो चार दिन तक लगातार दिया जाएगा, बच्चों को आ, कार्टून दिखाया जाएगा, बैलून वगैरह खिलाया जाएगा। बहुत ही अच्छा, मतलब यहाँ पे टीचर लोग बहुत ही अच्छा है। मेरा भी बच्चा जब एल के जी में जाना शुरू किया था तो बहुत शुरू शुरू में आ, उसका मन नहीं लगता था, रोता तो नहीं था पर बहुत ही परेशान करता था। पर वहाँ मैडम लोग बहुत ही अच्छी थी, टीवी दिखाती थी, कार्टून दिखाती थी और खिलाती थी, गोद में लेके दाई लोग खिलाती थी। तो ऐसे ऐसे एल के जी में जो बच्चे हैं और बहुत ही अच्छे से दो चार दिन के बाद सेट हो जाते हैं, तो एक दिन थोड़ा दिक्कत होता है। और नए नए बच्चे एल के जी में आ गए, बच्चा मेरा UKG में पहुंच गया तो उसका अब क्लास ऊपर के आ, रहेगा, ऊपर जाना पड़ता है सीढ़ियाँ चढ़ के। तो वहाँ से आने के बाद मैं फिर से आ, जो रात का मेरा नाइट सूट था वही मैं पहन ली, क्योंकि मैं बिना नहाए गई थी, सिर्फ ऊपर से और नए कपड़े डाल लिया था, स्कूल जाना था। तो वहाँ से आने के बाद फिर मैंने और नाइट सूट पहन लिया, क्योंकि कुछ लड्डू के अलमारी के उन्हीं के विंटर के कपड़े थे, तो मैंने सोचा उनका अब अलमारी खाली कर देती हूँ, क्योंकि अभी गर्मियाँ शुरू हो गई हैं, तो गर्मी के कपड़े वगैरह नाइट सूट अभी रखना है। छोटा वाला अलमारी लड्डू का ही, उन्हीं के लिए हम लोग ने दिवाली पर उनका गिफ्ट खरीदे थे अलमारी, जिससे वो अपना जो कपड़ा है अलग से ही उनका उसी में उनका रखें और वो उसी में से अपना निकाले पहने रखें। तो बहुत ही शौक से वो अपना कपड़ा अपने अलमारी से निकालते हैं, पहनते हैं, अपना पैक करते हैं, बहुत ही अच्छे से। मतलब एक उनकी ज़िम्मेदारी भी होगी कि ये मेरी अलमारी, इसको उलटना नहीं पलटना नहीं, आराम से कपड़े वगैरह निकालते पहनते। फिर मैं फटाफट उनके जो कपड़े थे हाँ बेड बॉक्स में डाल दिया बैग में करके, और यहाँ पे फटाफट मैं कर ले रही हूँ पोछा। झाड़ू तो मैंने पहले ही लगा लिया था, उसके बाद पोछा आराम से अच्छे से, अगर स्टैंड वाला पोछा है पर जहाँ ज़रूरत पड़ती है वहाँ मैं अच्छे से बैठ के झुक के और रगड़ रगड़ के पोंछ देती हूँ। और अभी बालकनी वगैरह भी सब बहुत ही अच्छे से क्लीन हो गया है। मैं और मेरे हस्बैंड दोनों लोग मिलके थोड़ी सी मेहनत करते हैं तो जो हमारा घर है बहुत ही अच्छा चमक जाता है क्योंकि आ, मेरा थोड़ा सा मतलब पैर में दिक्कत की वजह से कहीं कहीं ये होता है तो पानी वानी गिरा देते बालकनी में तो बहुत अच्छे से मैं साफ़ कर देती हूँ। तो यहाँ पे साफ़ सफ़ाई हो गया है हस्बैंड भी मेरे नहा धो रहे हैं क्योंकि अभी टाइम आप सब देख सकते हैं नौ बज के पंद्रह मिनट हो रहा है। मेरा घड़ी जो है थोड़ा सा आगे है। तो उसके बाद फिर चलते हैं यहाँ पे हस्बैंड के लिए पहले नाश्ता सेट कर देते हैं, उनको ऑफ़िस के लिए निकालते हैं, उनके लिए दलिया और खजूर, साथ में एक गिलास मैंगो जूस मैंने इनको दे दिया है क्योंकि चाय बार बार पीना गर्मियों में सही नहीं लगता है। चाय सुबह के टाइम थोड़ा सा पीना पड़ता नहीं तो हम लोग का सर पकड़ लेता। फिर हस्बैंड मेरे जा चुके थे और यहाँ पे हस्बैंड के कुछ ऑफिशियल कपड़े थे जो कि वॉशिंग मशीन में नहीं धुलने हैं। वॉशिंग मशीन में धुलने से उनके ख़राब हो जाते, इसीलिए मैं हाथों से धुल रही हूँ। हाथों से मेरा कपड़ा ज़्यादा धुलना मुझसे नहीं होता है क्योंकि कपड़े धुलने से मेरे हाथों में जो है दिक्कत हो जाती है। सर्फ और ये सब लगाने से मेरे हाथों में थोड़ा सा इन्फेक्शन का होता है। लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे कपड़े धुल दिए और थोड़ा सा ही ड्रायर कर दिया जिससे मतलब जल्दी से पंखे के नीचे ही सूख जाएँ क्योंकि हवाएँ और धूल मिट्टी से कपड़े जो है गंदे हो जाते हैं। यहाँ पे हमारा कूलर भी धुल के बाथरूम में सूखने के लिए ऐसे ही रखा हुआ, गर्मियाँ शुरू हो गई, कूलर की ज़रूरत है। और यहाँ पे मैंने नहा धो लिया है, फिर लड्डू आ गए थे शाम के टाइम, हम दोनों लोग सो गए थे। यहाँ पे लड्डू का होमवर्क करवा रही हूँ और इसके आगे का मैंने ज़्यादा ब्लॉग नहीं शूट किया था। तो आज का मेरा ये ब्लॉग बस इतना ही। आप लोग को अगर आज का मेरा ये ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ। आप लोग को और संत थॉमस से जुड़ी जानकारी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करें।